हेलो एवरीवन, आज डेट है 26 ऑफ अप्रैल 2023 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट न्यूज़ को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel Volcano IAS Academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel Volcano IAS Academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल बेस्ड क्वेश्चन के साथ में। और आज आपका क्वेश्चन ये है कि माउंट सेंट हेलेंस को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था माउंट इरेबस को लेकर के, तो माउंट इरेबस जो है वो अंटार्कटिका में माउंट सिडले के बाद में सेकेंड हाईएस्ट वोल्केनो के रूप में एग्जिस्ट करता है। ये जो माउंट इरेबस है, अगर हम इसको अर्थ के पर्सपेक्टिव से डिस्कस करें तो पूरी अर्थ पर सर्दन मोस्ट एक्टिव वोल्केनो के रूप में पाई जाती है माउंट इरेबस। ये जो माउंट इरेबस है वो रोस आइलैंड पर लोकेटेड है और रोस आइलैंड पर माउंट इरेबस जो एक एक्टिव वोल्केनो है, इसके अलावा थ्री इनएक्टिव वोल्केनो भी यहाँ पर लोकेटेड है। उनके नेम अगर हम डिस्कस करें तो Mount Terror, Mount Bird and Mount Terranova. Okay, तो ये बेसिक फैक्ट है माउंट इरेबस को लेकर के जो आपको ध्यान में रखना है। The Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज है the Hindu के फ्रंट पेज पर। तो न्यूज रिलेटेड है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में जो सूडान कंट्री है वहां पर मिलिट्री एंड जो आर्मी वहां की है, पैरामिलिट्री फोर्सेस एंड आर्मी के बीच में जो क्लैश देखने को मिल रहा है, इसकी वजह से वहां पर जो भी इंडियंस इसकी वजह से जो भी वहाँ पर इंडियंस ट्रैप हुए हैं उन सभी को इवैक्यूएट करने के लिए हमारी इंडियन गवर्नमेंट जो है उन्होंने ऑपरेशन कावेरी लॉन्च किया है। तो ये जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो गया है। इस प्रोसीजर में हम इस तरीके से टैकल कर रहे हैं कि पहले सी रूट को फॉलो करते हुए जो भी हमारे इंडियंस हैं उन सभी को हम इवैक्यूएट करेंगे और वहाँ पर लेकर के आएंगे सऊदी अरेबिया का जो जेदा पोर्ट है वहाँ पर, और उसके बाद में जो है उनको एयरलिफ्ट किया जाएगा। ओके, तो आज का जो फॉरेन पेज है वहाँ पर भी वर्ल्ड पेज जो आता है वहाँ पर भी श्रीलंका कंट्री जो है उन्होंने भी इसको लेकर के इंडियन गवर्नमेंट से एक तरीके से कांटेक्ट किया है कि वहाँ पर जो भी श्रीलंकन फंसे हुए हैं उन सभी को भी इंडियन गवर्नमेंट जो है वो अपने लेवल पर इवैक्यूएट करने में श्रीलंका की हेल्प करे। तो यहाँ पर अगर हम मैप डिस्कस कर लेते हैं कि किस तरीके से कहाँ पर तो है सूडान पोर्ट और कहाँ पर है सऊदी अरेबिया का जेदा पोर्ट। ओके, तो ये देखिए, ये है सूडान जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में लोकेटेड है और यहाँ पर आप सभी को पता है रेड सी है और ये है जेदा पोर्ट। तो इस एरिया को फॉलो करते हुए जो है वन डे में यहाँ पर इंडियंस पहुंचेंगे। आईएनएस सुमेधा जो है वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहा है। तो बहुत सारे एग्जाम में इस तरीके से डायरेक्टली क्वेश्चन जो है वो किसी भी तरीके से, क्योंकि ऑपरेशन कावेरी जो है वो न्यूज़ में रहेगा तो इसको लेकर के क्वेश्चन किसी भी तरीके से पूछ सकते हैं। तो आपको बेसिक बातें जो हैं वो पता होनी चाहिए। ओके, हाँ, तो यहाँ पर ये ऑपरेशन कावेरी आपको ध्यान में रखना है। और लास्ट ईयर यूक्रेन से जब इंडियंस इसमें स्पेसिफिक जो मेडिकल स्टूडेंट्स उनको जो इवैक्यूएट किया गया था उसके लिए हमें ऑपरेशन गंगा जो है वो लॉन्च किया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर। और अभी क्या देखने को मिला कि एक एनजीओ जो है, <clears throat> एक एनजीओ जिसके जो ऑनर हैं उनका नेम है ऋत्विक दत्ता और उनका जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसको आप लाइफ के नाम से भी जानते हो और legal initiative for forest and environment जिसको आप लाइफ के नाम से भी जानते हो, तो उनके खिलाफ में सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन ने केस रजिस्टर किया है कि एफसीआरए एक्ट जो है उसका इन्होंने वायलेशन किया है। वायलेशन किसके बेसिस पर? कि जिस प्रोजेक्ट के बेसिस पर जिनके लिए इनको पैसा आ रहा था, जिस काम के लिए, जिस ऑब्जेक्टिव के लिए इनके पास में मनी आ रहा था, उस मनी को इन्होंने क्या किया है, एक तो गलत तरीके से यूटिलाइज करने की कोशिश की है और दूसरा जो अदर एनजीओ है, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन है, उनको भी जो है वो मनी दिया है। मतलब एफसीआरए एक्ट जो है वो इस चीज़ के ऊपर रिस्ट्रिक्शन लगाता है कि एनजीओ या जो भी ऑर्गेनाइजेशन जिस ऑब्जेक्टिव को फुलफिल करने के लिए रजिस्टर हुआ है सिर्फ उसी ऑब्जेक्टिव में फॉरेन कंट्रीज जो पैसा आता है उसको वहाँ पर इन्वेस्ट किया जाए। साथ ही साथ में दूसरा रिस्ट्रिक्शन ये भी देखने को मिलता है कि मान लो आपके पास में पैसा आया एजुकेशन के लिए, आप उस पैसे को जो है एजुकेशन में ही खर्च करोगे और आपके आ, मतलब जैसे कि इंडियन गवर्नमेंट, इंडिया में जो भी ऑर्गेनाइजेशन है वो अपना पैसा जो है वो फिर किसी अदर ऑर्गेनाइजेशन को नहीं दे सकते। ऐसा नहीं है कि उसको जो है वो चाइल्ड मैरिज के लिए दे दिया, उसको जो है वो हेल्थ सेक्टर में पैसा दे दिया, जिसके पास में पैसा आया है वो ही उसको खर्च करेगा। ओके, तो यहाँ पर ये वायलेशन देखने को मिला और इसके बेसिस पर ये केस जो है इनके ऊपर रजिस्टर किया गया है कि इन्होंने एक तो क्या किया है, दूसरे ऑर्गेनाइजेशन को पैसा दिया, दूसरा एक इनके ऊपर पॉइंट क्या रखा गया है कि इन्होंने क्या किया है, लिटिगेशन लगाई है, मतलब जो कोल पावर्ड प्रोजेक्ट है उनके लिए लिटिगेशन लगाया गया है उस पैसे का यूज करते हुए। ओके, तो देखो यहाँ पर बताया गया है कि हमारी इंडियन गवर्नमेंट जो है वो United Nation framework convention on climate change की सिग्नेटरी है और हमारी इंडियन गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, हमने टारगेट भी रखा है कि 2070 तक हम नेट जीरो एमिशन करेंगे और एमिशन कब कम कर पाएँगे, तब हम कोल पावर्ड जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको एलिमिनेट करेंगे, मतलब जो हमारे फोसिल फ्यूल्स बेस्ड जो पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनको हम खत्म करेंगे और उसके बेसिस पर जो भी रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स हैं उनके ऊपर रिलाई करेंगे। मीन्स सोलर प्रोजेक्ट्स जो हैं इनके ऊपर रिलाई हम ज़्यादा से ज़्यादा करें पावर जनरेशन के लिए, तब जाकर के विंड प्रोजेक्ट जो हैं इनके ऊपर रिलाई करें, तो इसकी वजह से जो, जो हमारा एमिशन है वो कम हो पाएगा। तो यहाँ पर जो राइटर है उन्होंने ये बोला कि जिस प्रॉब्लम से हम एक तरीके से फेस कर रहे हैं, जिस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, उसके ऊपर फोकस करते हुए तो इस ऑर्गेनाइजेशन ने काम किया है ना, कुछ गलत थोड़ा ना किया है। तो उसके बेसिस पर जो ये इनके ऊपर जो, अ, केस जो रजिस्टर किया गया है वो तो गलत है, क्योंकि उसके लिए तो इंडियन गवर्नमेंट खुद ही अपने लेवल पर कोशिश कर रही है। इंडियन गवर्नमेंट ने तो खुद ने ये डिसीजन लिया है कि 1.5 डिग्री सेल्सियस जो प्री इंडस्ट्रियल टाइम से पहले जो टेम्परेचर था उससे 1.5 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा टेम्परेचर ना बढ़े, और इसके लिए Paris climate agreement Indian government ने स्पेसिफिक फोकस किया था कि इस तरीके के टारगेट्स जो हैं वो हम 2030 तक डिसाइड करें और उनके ऊपर काम करें। इंडियन गवर्नमेंट ने ये भी बोला कि 2030 तक हम जो है वो 2010 से जो भी एमिशन है सी ओ टू एमिशन उसका हम 45% तक क्या करेंगे, डिक्लाइन करेंगे। तो ये हमारे टारगेट है और सिर्फ और सिर्फ अगर हम बात करें तो उन टारगेट्स को ही या तो रिमेम्बरिंग करवाने की कोशिश की जा रही है या फिर उनके ऊपर फोकस करने के लिए बात की जा रही है इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा कि अगर इस तरीके से कोल का हम यूज़ करते रहे तो प्रॉब्लम जो है वो कभी भी सॉल्व नहीं होगी। इस तरीके का इश्यू अगर हम इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखें तो इंडिया में 28.5 गीगावाट के कोल पावर कैपेसिटी जो प्रोजेक्ट है उनकी प्लानिंग है और 32 gigawatt of plants are under construction. Okay, तो सीधी सी बात यहाँ पर ये है कि देखो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स जो हैं वो अभी भी रुके हुए हैं क्योंकि एक तो लैंड एक्विजिशन को लेकर के उनका एनवायरमेंटल क्या, अ, इफेक्ट होगा इसके क्लियरेंस को लेकर के, तो इसकी वजह से जो प्रॉब्लम है मतलब ये जो लिटिगेशन देखने को मिली इसकी वजह से एक अवेयरनेस जो है वो सोसाइटी में देखने को मिल रही है कि जो हमारे टारगेट्स हैं उनको अचीव करने में अगर इसी तरीके से कोल प्रोजेक्ट्स हम एस्टेब्लिश करते रहे तो प्रॉब्लम जो है वो बढ़ेगी ना कि कम होगी। ओके, तो इस तरीके से डेमोक्रेसी में एक अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए अगर कोई इंस्टीट्यूशन काम करता है तो उसके ऊपर इस तरीके के जो केसेज है वो रजिस्टर नहीं होने चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है टेक्स्ट पेज पर और यहाँ पर जो आर्टिकल है वो टेम्परेचर के बारे में बताया गया है। देखो अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक रिपोर्ट आई है और रिपोर्ट कौन पब्लिश कर रहा है, US National Oceanic and Atmospheric Administration, मतलब मींस एन ओ ए ए। ये क्या करता है कि मंथली बेसिस पर जो इंडिविजुअल लेवल पर मंथली बेसिस पर एक तरीके से रैंकिंग रिलीज करता है कि कौन सा एरिया जो है वहाँ पर किस तरीके का टेम्परेचर देखने को मिल रहा है। तो अभी 2023 का जो मार्च है उसके बारे में बोला गया है कि सेकंड जो टाइम जो है वो हाईएस्ट टेम्परेचर देखने को मिला मार्च में, इससे पहले 2016 में जो है वो देखने को मिला है। सीधी सी बात यहाँ पर ये समझाने की कोशिश की गई है कि ऐसा है कि अब मान लो इस ईयर जो है टेम्परेचर ज़्यादा रहा तो इसका मतलब ये नहीं है कि नेक्स्ट ईयर जो है वो इससे ज़्यादा होगा या इससे कम होगा, इससे ज़्यादा होगा और उसी तरह टेम्परेचर इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। टाइम टू टाइम जो है वो अलग-अलग पॉइंट की वजह से टेम्परेचर ज़्यादा होता है और अलग-अलग पॉइंट की वजह से टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होता है। ओके, तो ये सारी बेसिक बातें जो हैं इसमें बताई गई हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट को लेकर के है, जीनोम सीक्वेंसिंग के बारे में है। तो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी जो है उन्होंने प्रेजेंट टाइम में डिक्लेयर किया है कि 10,000 इंडियन ह्यूमन जीनोम जो है उनके सीक्वेंसिंग के लिए हम काम कर रहे हैं और जल्द ही एक डाटाबेस जो है वो इसके लिए तैयार कर लिया जाएगा, जिसमें 2/3 का तो हमने कंप्लीट भी कर लिया है, मतलब 10,000 में 7,000 जो है उनका इंडियन जीनोम जो है वो पहले ही तैयार हो चुका है। 3,000 जो है वो public access to research, uh, and of which 3000 are available for public access to researchers, जो रिसर्चर्स हैं उनके लिए अवेलेबल भी करवा दिया गया है। तो जीनोम सीक्वेंसिंग क्या होता है? ह्यूमन जीनोम जो है is the entire set of deoxyribonucleic acid means DNA residing in the nucleus of every cell. जो एवरी सेल जो होती है, सेल जो यूनिट होती है हमारी लाइफ का, उसका, उसके अंदर जो है वो डीएनए देखने को मिलता है और उसका जो एंटायर सेट, सेट जो होता है उसको ह्यूमन जीनोम के नाम से जानते हैं। अब इसमें देखो क्या किया जाएगा, मतलब, अ, जो ह्यूमन पॉपुलेशन है उसके जीनोम की स्टडी की जाएगी, उसके जीनोम को इकट्ठा किया जाएगा, उसके बारे में पता किया जाएगा कि किस तरीके से जो अगर हम डीएनए की बात करें तो डीएनए के जो बेसेज, जो फोर बेस होते हैं वो सब में सेम होते हैं, लेकिन उनका अलग-अलग जो एक तरीके से उनके अलग-अलग लेवल पर जो उनकी सीक्वेंसिंग होती है या उनका जो फॉर्मेशन होता है वो ही डिफ्रेंशिएट करता है किसमें, ह्यूमन बीइंग में। तो ये जो है उसकी स्टडी की जाएगी कि कहाँ पर कौन सा ह्यूमन बीइंग जो है वहाँ पर क्या अल्टरेशन देखने को मिल रहा है, और इसी की स्टडी के थ्रू जो भी डिजीज है जैसे कि कैंसर, थैलेसेमिया, इन सब की स्टडी भी जो है वो की जा सके। मतलब एक तरीके से डिजीज के बारे में पहले से ही अक्युमुलेशन जो है वो किया जा सकेगा। साथ ही साथ में यहाँ पर वायरस की स्टडी के बारे में भी की बात की गई है कि वायरस की स्टडी भी की जाएगी जिससे जो वायरस की वजह से क्या-क्या डिजीज़ फ्यूचर में हो सकती है उन सबको पता लगाया जा सके। जैसे कोविड के टाइम में सारा काम किया गया था और इसी की वजह से, अ, जो कोविड है उसका किस तरीके से, जो वायरस है उसका किस तरीके से, अ, जो है वो, अ, बार-बार मल्टीप्लिकेशन देखने को मिल रहा है, इन सब की स्टडी के थ्रू जो है वो क्या किया गया, जो भी हमारी, अ, वैक्सीन है वो सब प्रिपेयर की जा सकी और इतने कम टाइम में जो है वो इस कोविड पेंडेमिक को हम रोक सके। तो जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हमारी पॉपुलेशन में जो डाइवर्सिटी देखने को मिलती है उसमें क्या-क्या इशू हो सकते हैं, हेल्थ सेक्टर में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाएगा और 0.3 एरर मार्जिन के साथ में जो है ये काम करेंगे। मतलब इसमें एक्यूरेसी जो है वो काफ़ी अच्छे लेवल पर देखने को मिलेगी और इसकी वजह से बहुत सारी प्रॉब्लम, बहुत सारे डिजीज सेक्टर में जो है वो हम अच्छे से काम कर पाएंगे।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है न्यूज़ पेज पर और यहाँ पर जो फर्स्ट आर्टिकल है वो है एचसीओ शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की डिफेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग जो है वो हमारे इंडिया में होने वाली है और इसको इंडिया जो है वो होस्ट कर रहा है। चाइना, रशिया के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं वो भी यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं और यहाँ पर बताया गया है कि चाइना के साथ में जो क्राइसिस स्टार्ट हुआ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को लेकर के, उसके बाद में फर्स्ट बार जो है वो इतनी हाई लेवल मिलिट्री जो है वो चाइना से इंडिया में विजिट देखने को मिली है। ओके, तो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है इसमें हम रीजनल स्टेबिलिटी को लेकर के, काउंटर टेररिज्म को लेकर के, इन सबको लेकर के यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। पीस एंड सिक्योरिटी जो पॉइंट्स हैं इनके ऊपर फोकस किया जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है तो देखो कांग्रेस जो है उन्होंने क्वेश्चन उठाया है कि प्राइम मिनिस्टर केयर फंड जो है वो पब्लिक ऑडिट में क्यों नहीं है। ओके, तो सबसे पहले तो पीएम केयर्स फंड के बारे में कुछ बेसिक बातें आपको पता होनी चाहिए। यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो देखो <clears throat> PM cares fund, PM prime minister, और ये केयर्स के ने, फुल नेम आपको पता होना चाहिए, citizen assistance and relief in in, in emergency situation. मतलब जो हमारी सिटीजन्स हैं उनकी हमें असिस्टेंस करना है, उनको हेल्प करना है किस टाइम में, इमरजेंसी सिचुएशन में। और इसी के बेसिस पर कोविड पेंडेमिक जब आया था तब इस फंड को क्रिएट किया गया था 2020 मार्च में। और इसका मेन टारगेट ये था कि जो भी कोरोना वायरस, वायरस आउटब्रेक या इसी तरीके की इमरजेंसी जो है वो हमें फ्यूचर में देखने को मिले तो उनको हम टैकल करने के लिए इस फंड में जो भी पैसा आएगा उसका यूज करेंगे। ओके, देखो ये जो फंड है ना इसमें मनी खूब आया और उस मनी का यूज़ भी किया गया। जैसे कोविड से लड़ने के लिए बहुत सारी हॉस्पिटल्स, इन सब के लिए जो है हॉस्पिटलाइजेशन जो इशू है उन सबको टैकल करने के लिए इस मनी का यूज़ किया गया। लेकिन पीएम केयर्स फंड जो है इसको लेकर के कुछ कंट्रोवर्सी बनी रहती है, जैसे जैसे कि इस फंड में जो है वो ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी जो है उसकी काफ़ी कमी है। मतलब ये बोला जाता है कि ये पब्लिक फंड है, लेकिन इसको आरटीआई एक्ट जो है 2005 उससे एलिमिनेट रखा गया है, बाहर रखा गया है। तो इसके बेसिस पर इसमें ट्रांसपेरेंसी जो है नहीं देखने को मिलती है कि इसमें फंड जो है वो कहाँ से आया, इंडिविजुअल लेवल पर, ऑर्गेनाइजेशन लेवल पर जो है इसमें मनी आता है, कोई भी इसमें मनी जमा करवा सकता है और जो मनी इसमें इन्वेस्ट करता है उसको टैक्स में जो है वो भी एलिमिनेशन देखने को मिलता है, 100% टैक्स में छूट मिलती है जो पैसा आपने यहाँ पर जमा करवाया। लेकिन फिर भी जो डोनर्स हैं उनके नेम जो हैं वो ओपनली नहीं रखे जाते हैं, प्राइवेटली इस फंड का ऑडिट किया जाता है। तो इसी के बेसिस पर कुछ कंट्रोवर्सी जो है वो इस फंड को देखने को मिलते हैं। ओके, तो यहाँ पर सेम क्वेश्चन किया गया है अपोजिशन पार्टी ने कि ये जो है इसको आप ने आरटीआई एक्ट से बाहर क्यों रख रहा है। जब आप इसको बोलते हो कि ये पब्लिक फंड है तो इसको आरटीआई एक्ट में आना चाहिए, मतलब जो भी कोई इसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन लेना चाहे कि किसने कितना पैसा दिया वो सारी बातें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है तो डब्ल्यू एच ओ जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उनको मार्शल आइलैंड और माइक्रोनेशिया में जो है वो इंडियन कंपनी के द्वारा बनाई गई कुछ कंटेमिनेटेड कफ सिरप जो है वो देखने को मिली। और यहाँ पर ये जो कंपनी है उन्होंने इसको बनाया है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो इन कंटेमिनेटेड जो कफ सिरप है इसमें diethylene glycol and ethylene glycol जो है, जो कंटेमिनेट्स हैं वो यहाँ पर देखने को मिले हैं। देखो इस तरीके का इशू जो है वो पहले भी देखने को मिला है। QP, QP pharma, Pharmachem limited of Punjab जो है इस कंपनी ने इसको बनाया है। तो इस तरीके के इशू जो हैं जो बार-बार इंडिया की इमेज को गलत तरीके से रिप्रेजेंट करने की कोशिश की जा रही है या फिर हमारी इंडियन फार्मास्यूटिकल्स कंपनी जो है वो उसमें इन्वॉल्व है, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है वो हमें पता होनी चाहिए, क्या इशू है वो हमें पता होना चाहिए और उनको हम किस तरीके से रेगुलेट कर सकते हैं वो हमें इस बात के ऊपर फोकस करना चाहिए। जो भी हमारी इंडियन कंपनीज से जो भी प्रोडक्शन निकलता है, जो भी प्रोडक्ट बन करके बाहर आते हैं, उनको लेकर के एक बेसिक जो डाटा है या फिर जो भी हम, अ, लेबोरेटरी बेस्ड जो डाटा जो हम कलेक्ट करते हैं उसको लेकर के क्लैरिफिकेशन और अच्छे से होना चाहिए, ताकि इस तरीके से जो भी, अ, फार्मास्यूटिकल्स कंपनी को लेकर के जो भी इशू सामने आ रहे हैं उन सभी को टैकल किया जा सके। तो यहाँ पर मार्शल आइलैंड की हमने बात की है। मार्शल आइलैंड जो है उसके मैप को हम अगर हम व्यू करें तो यहाँ पर पैसिफिक ओशन में जो है मार्शल आइलैंड लोकेटेड है। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है यहाँ पर फॉरेन पेज पर, और यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो देखो <clears throat> जो अभी, अ, श्रीलंका में, श्रीलंका मतलब सूडान में जो इशू देखने को मिल रहा है तो वहाँ पर 41 श्रीलंकन जो है वो भी ट्रैप हुए हुए हैं। तो इंडियन गवर्नमेंट से वो हेल्प मांग रहे हैं कि इनको जो है वो क्या किया जाए, अ, इंडियन गवर्नमेंट जो है वो अपने लेवल पर इस इशू को टैकल करने की कोशिश करे और जो श्रीलंकन, श्रीलंकन जो है वहाँ पर भी उनको भी इवैक्यूएट करने में हेल्प करे। यहाँ पर देखो ईरान में दो विमेन, टू विमेन एक्टर्स जिन्होंने हेड काउस मीन्स जो हिजाब जो है वो कैरी नहीं किया हुआ था तो उनको बुक किया गया है। इस तरीके का इशू जो है वो मतलब चार्ज जो है उनके ऊपर लगाए गए हैं। तो इस तरीके का इशू पहले भी देखने को मिला है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट देखने को मिला था कि ये सारे प्रॉब्लम मतलब, अ, जो फ्रीडम है उसके लिए विमेन ने काफ़ी ज़्यादा जो है वो प्रोटेस्ट भी किया था। ओके, तो इस तरीके से अगर हम फ्रीडम की बात करते हैं या इस तरीके का जो भी इशू होता है उसको लेकर के अलग-अलग एरिया में जिसको, जिसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा, अ, स्टेटमेंट जो हैं वो देखने को मिलते हैं। अलग-अलग एरिया में इस तरीके के इशू को अलग-अलग टैकल किया जाता है। जैसे हमारे इंडिया में भी हिजाब को लेकर के काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई और काफ़ी ज़्यादा इशू जो है इसको लेकर के बने हुए हैं, जहाँ पर जो हिजाब जो है वो कैरी करना या ना कैरी करना जो है वो पर्सनल किसी भी पर्सन की जो है वो पर्सनल उसका फ्रीडम होनी चाहिए कि उसको अपने रिलीजियस जो भी प्रोसीजर है उसको किस तरीके से कैरी करना है। ओके, तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा जो हमारी प्रीलिम्स प्रैक्टिस क्विज है जो प्रद्युमन सर आप सबके लिए लेकर के आ रहे हैं, उस वीडियोस को आप ज़्यादा से ज़्यादा देखिए। अगर आप 2023 में या 2024 में भी यूपीएससी प्रीलिम्स देने की सोच रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो भी करंट अफेयर, स्टैटिक पार्ट जो भी न्यूज़ में रहा है उन सभी को एमसीक्यू बेस्ड आप सबके लिए लेकर के आए हैं। और इससे प्रैक्टिस करने से क्या होगा, आप एलिमिनेशन मेथड साथ ही साथ में किस तरीके से ऑप्शन में, स्टेटमेंट में किस तरीके का वर्ड्स दे करके आपको एक तरीके से मिसगाइड करने की कोशिश की जाती है यूपीएससी के द्वारा, उन सबको जो है वो वहाँ पर सोल्व करवाने के थ्रू जो है वो सारी जो भी टेक्निक्स हैं वो आपको वहाँ पर समझाई जा रही हैं। तो आप उन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा व्यू कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। जो भी यूपीएससी के प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए वो वीडियोज़ जो है वो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। Okay, thank you.